हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में समाजीकरण से संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं। प्रश्नों की संख्या तीस रहने वाली है। ये एक तरीके से रिवीजन क्लास रहने वाली है आप सभी के लिए, क्योंकि इससे पहले Sociology में जो सोशलाइजेशन है, समाजीकरण है, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है। जैसा कि आप सभी को पहले भी बताया जा चुका है कि अभी तक इस चैनल पर जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं सभी का फोल्डर बना दिया गया है, जो कि आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आइए यहाँ पर देखते हैं। प्रश्न है, किसके अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक आत्मचेतना और व्यक्तित्व के साथ ही संस्कृति में निहित विशेषताओं को ग्रहण करता है? ऑप्शंस देख लीजिए, यहाँ पर दिए गए हैं जॉनसन, ग्रीन, कोहेन, स्टीवर्ट। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? किसके अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक आत्मचेतना और व्यक्तित्व के साथ ही संस्कृति में निहित विशेषताओं को ग्रहण करता है? जॉनसन, ग्रीन, कोहेन, स्टीवर्ट यहाँ पर ऑप्शंस हैं और इस प्रश्न का यहाँ पर सही उत्तर ग्रीन हो जाएगा। ठीक है, ग्रीन हो जाएगा, बी यहाँ पर सही हो जाएगा। समाजीकरण की बात की जाए तो यह एक कैसी प्रक्रिया है? सीखने की प्रक्रिया है। समाजीकरण क्या है? सीखने की प्रक्रिया है। चूंकि यह सीखने की प्रक्रिया है तो ये ये व्यक्ति के जीवन भर चलती रहती है। ठीक है, समाजीकरण जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है और इसकी जो प्रारंभिक अवस्था मानी जाती है समाजीकरण की, वो बाल्यावस्था मानी जाती है। महत्वपूर्ण अवस्था बाल्यावस्था से किशोरावस्था मानी जाती है। ठीक है, और व्यक्ति जिस समाज का सदस्य होता है उस समाज के मानक मूल्य जो मानदंड हैं, इन सभी को आत्मसात करने की प्रक्रिया ही समाजीकरण कहलाती है। इन सभी बातों को आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि इनसे संबंधित प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किसने विकासात्मक समाजीकरण और पुनः समाजीकरण का वर्णन किया है? Stewart, Bierstedt, Cooley, Ian Robertson. विकासात्मक समाजीकरण और पुनः समाजीकरण का वर्णन इनमें से किसके द्वारा किया गया है? यह समाजीकरण के ये जो दो प्रकार हैं, विकासात्मक समाजीकरण और पुनः समाजीकरण, इनमें से किसने बताए हैं? स्टीवर्ट, बियरस्टेड, कूले, इयन रॉबर्टसन यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। क्या होगा यहाँ पर? इस प्रश्न का सही उत्तर इयान रॉबर्टसन है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। इयान रॉबर्टसन यहाँ पर सही है।
प्रश्न है किसके अनुसार अनौपचारिक समाजीकरण वह समाजीकरण है जो व्यक्ति को बिना सजग और औपचारिक प्रशिक्षण के समाज के अनुकूल बनाता है। ऑप्शंस में Cohen, Green, Elliott and Merrill, Cooley यहाँ पर दिए गए हैं। अनौपचारिक समाजीकरण वह समाजीकरण है जो व्यक्ति को बिना सजग और औपचारिक प्रशिक्षण के समाज के अनुकूल बनाता है। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? कोहेन होगा। ठीक है, कोहेन होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। समाजीकरण सामाजिक या सांस्कृतिक मूल्यों के अनुरूप व्यक्ति के व्यक्तित्व या विकास करने का एक मार्ग है। यह किसका कहना है? जॉनसन, दुर्खीम, स्टीवर्ट, मीड यहाँ पर ऑप्शंस हैं। जॉनसन, दुर्खीम, स्टीवर्ट, मीड यहाँ पर ऑप्शंस हैं। समाजीकरण सामाजिक या सांस्कृतिक मूल्यों के अनुरूप व्यक्ति के व्यक्तित्व या विकास करने का एक मार्ग है। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? स्टीवर्ट हो जाएगा। स्टीवर्ट यहाँ पर सी सही हो जाएगा। ठीक है, सी यहाँ पर सही है। निम्न में से कौन सा सही है, आइए देखते हैं। अवधारणाएं हैं सभी या प्रकार इसे कह लीजिए आप समाजीकरण के। प्रत्याशित समाजीकरण रॉबर्टसन, द्वितीयक समाजीकरण स्टीवर्ट, अनौपचारिक औपचारिक समाजीकरण मैनहीम, अनौपचारिक समाजीकरण कोहेन। यहाँ पर सही क्या होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा यहाँ पर? सही नहीं है, ठीक है, सही नहीं है ये बताना है। बताइए क्या होगा यहाँ पर? सही हो जाएगा यहाँ पर सी, ठीक है, सी हो जाएगा। औपचारिक समाजीकरण मैनहीम का नहीं है, ठीक है, औपचारिक समाजीकरण यहाँ पर मैनहीम नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा? कोहेन होगा। औपचारिक समाजीकरण और अनौपचारिक समाजीकरण की जो अवधारणा है वो कोहेन के द्वारा दी गई है। प्रत्याशित समाजीकरण की अवधारणा या पूर्वाभासी समाजीकरण की अवधारणा मर्टन के द्वारा भी दी गई है, लेकिन आपने जो एग्जाम्स देखे होंगे सभी में ज़्यादातर मर्टन है, तो ये भी ध्यान रखिएगा अगर कभी प्रश्न आ जाए और उसमें मर्टन ऑप्शन में ना हो रॉबर्टसन हो, तो रॉबर्टसन को आप टिक करेंगे, ठीक है। प्रत्याशित समाजीकरण की जो अवधारणा है वो रॉबर्टसन के द्वारा भी दी गई है, ठीक है। इन्होंने समाजीकरण के चार प्रकार बताए थे रॉबर्टसन ने। एक तो प्राथमिक समाजीकरण बताया था, दूसरा प्रत्याशित समाजीकरण, तीसरा विकासात्मक समाजीकरण और चौथा पुनः समाजीकरण है। एक बार फिर से ध्यान से सुन लीजिए, प्राथमिक समाजीकरण, प्रत्याशित समाजीकरण, विकासात्मक समाजीकरण और पुनः समाजीकरण, ये चार प्रकार रॉबर्टसन के द्वारा बताए गए हैं। यहाँ पर सही नहीं बताना था तो ऑप्शन सी हो जाएगा औपचारिक समाजीकरण। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, समाजीकरण के सिद्धांत में दुर्खीम का दृष्टिकोण क्या है? सांस्कृतिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक, तार्किक यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। समाजीकरण के सिद्धांत में दुर्खीम का दृष्टिकोण क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? सामाजिक होगा। सामाजिक होगा, यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। प्रश्न है, किसके सिद्धांत के अनुसार बच्चे का दूसरे व्यक्तियों से जब संवहनात्मक संपर्क होता है तो आत्म का विकास होता है? ऑप्शंस में मीड, कूले, फ्रायड, एरिक्सन यहाँ पर दिए गए हैं। मीड, कूले, फ्रायड, एरिक्सन यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। बच्चे का दूसरे व्यक्तियों से जब संवहनात्मक संपर्क होता है तब सेल्फ का डेवलपमेंट होता है, ये बात किसके द्वारा कही गई है? इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? जॉर्ज हर्बर्ट मीड होगा। जॉर्ज हर्बर्ट मीड यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा सही। प्रश्न है, पूर्व ऑपरेशनल अवस्था में बच्चा किस किस प्रकृति का होता है? विकसित, अविकसित, आत्मकेंद्रित, आत्मविश्वासी। बताइए, पूर्व ऑपरेशनल अवस्था में बच्चा किस प्रकृति का होता है? यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? आत्मकेंद्रित होगा। आत्मकेंद्रित ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, एक प्रख्यात विद्वान जिन्होंने समाजीकरण की प्रक्रिया में सांस्कृतिक आत्मसातीकरण एवं सांस्कृतिक पारेषण को पर्याप्त महत्व दिया है, वे कौन हैं इनमें से? ऑप्शंस देख लीजिए, Sherif and Sherif, H M Johnson, Kimball Young, Vroom and Selznick. एक प्रख्यात विद्वान जिन्होंने समाजीकरण की प्रक्रिया में सांस्कृतिक आत्मसातीकरण एवं सांस्कृतिक पारेषण को पर्याप्त महत्व दिया है, वो इनमें से कौन से हैं? Sherif and Sherif, H M Johnson, Kimball Young, Vroom and Selznick. इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? किम्बॉल यंग होगा। किम्बॉल यंग ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, किसने समाजीकरण के दो स्तर निर्धारित किए, प्राथमिक समाजीकरण और द्वितीयक समाजीकरण? ऑप्शंस देख लीजिए, Giddens, Freud, W I Thomas, Stacey. Giddens, Freud, W I Thomas, Stacey यहाँ पर ऑप्शंस है। समाजीकरण के ये जो दो स्तर हैं, प्राथमिक समाजीकरण और द्वितीयक समाजीकरण, इनमें से किसके द्वारा बताए गए हैं? कौन सा विकल्प होगा यहाँ पर?
राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? गिडेंस होगा, ठीक है, गिडेंस होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। गिडेंस ने समाजीकरण के दो स्तर निर्धारित किए थे, प्राथमिक समाजीकरण और द्वितीयक समाजीकरण। जो प्राथमिक समाजीकरण होता है वो बाल्यावस्था में संपन्न होता है, ठीक है, बाल्यावस्था में संपन्न होता है प्राथमिक समाजीकरण। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, जिस अवस्था में बच्चों को परिवार के साथ साथ पड़ोस, विद्यालय, खेल के साथियों तथा नवागंतुक के साथ समायोजन स्थापित करना पड़ता है, इस यह जो अवस्था है वो या इनमें से क्या कहलाएगी? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, तदात्मीकरण अवस्था या फिर किशोरावस्था? बताइए इस प्रश्न का क्या होगा, कौन सा विकल्प यहाँ पर सही होगा? किशोरावस्था होगा, किशोरावस्था डी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, समाजीकरण की प्रक्रिया किस समय अधिक प्रभावी होती है? बच्चे के जीवन के प्रारंभिक वर्षों में, बच्चे के जीवन के बीच के वर्षों में, बच्चे के जीवन के अंतिम वर्षों में या फिर इनमें से किसी में भी नहीं। समाजीकरण की प्रक्रिया किस समय अधिक प्रभावी होती है? बताइए सही क्या होगा, कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही होगा? बच्चे के जीवन के बीच के वर्षों में, बीच के वर्षों में बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, किसने समाजीकरण की विवेचना वंशानुगत तथा पर्यावरण के आधार पर की है? ऑप्शंस में F H Giddens, L F Ward, C H Cooley, H Mead यानी कि जॉर्ज हर्बर्ट मीड यहाँ पर दिए गए हैं। समाजीकरण की विवेचना वंशानुगत और पर्यावरण के आधार पर इनमें से किसके द्वारा की गई है? क्या होगा यहाँ पर, कौन सा विकल्प यहाँ पर सही होगा? एल एफ वार्ड होगा, एल एफ वार्ड बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, समाजीकरण का तात्पर्य सीखने से है ताकि व्यक्ति सामाजिक कार्यों को कर सके। इस तरीके से समाजीकरण को इनमें से किसने परिभाषित किया है? ऑप्शंस में Ogburn and Nimkoff, H M Johnson, Bogardus, Kingsley Davis दिए गए हैं। बताइए, समाजीकरण का तात्पर्य सीखने से है ताकि व्यक्ति सामाजिक कार्यों को कर सके, यह किसकी परिभाषा है? सही यहाँ पर हो जाएगा जॉनसन, ठीक है, जॉनसन होगा, बी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, किसने अपनी पुस्तक अ हैंडबुक ऑफ सोशियोलॉजी में कहा कि समाजीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे व्यक्ति समूह के चलनों के अनुरूप व्यवहार करना सीखता है? ऑप्शंस में Kingsley Davis, L F Ward, Ogburn and Nimkoff, Robert Bierstedt हैं। Kingsley Davis, L F Ward, Ogburn and Nimkoff, Bierstedt यहाँ पर ऑप्शंस हैं। किसने अपनी पुस्तक अ हैंडबुक ऑफ सोशियोलॉजी में कहा कि समाजीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे व्यक्ति समूह के चलनों के अनुरूप व्यवहार करना सीखता है?
A hand book of sociology किसकी है बताइए? Ogburn and Nimkoff. Ogburn and Nimkoff C यहाँ पर सही हो जाएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। निम्न में से कौन सा समाजीकरण का अभिकरण नहीं है? परिवार, पड़ोस, राजनीतिक संस्थाएं, अनुवांशिकता। अभिकरण नहीं है पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? अनुवांशिकता हो जाएगा। डी यहाँ पर सही हो जाएगा। समाजीकरण का तात्पर्य क्या है? आइए देखते हैं ऑप्शंस। शैशवावस्था से युवावस्था तक वृद्धि की प्रक्रिया, परिवार में व्यक्तित्व के विकास की प्रक्रिया, सामाजिक मूल्यों तथा भूमिकाओं को सीखने की प्रक्रिया, या फिर अपने अधिकारों को प्राप्त करने की प्रक्रिया। समाजीकरण क्या है, किसे कहा जाएगा समाजीकरण? कौन इनमें से ऑप्शन है जो समाजीकरण को सही तरीके से परिभाषित कर रहा है? तो विकल्प यहाँ पर सी होगा, है ना। व्यक्ति या बालक जिस समाज में रहता है उस समाज के मानक मूल्यों मानदंडों को आत्मसात करने की प्रक्रिया है। दूसरे समाज के जो मानक मूलदंड हैं उनको आत्मसात करने की प्रक्रिया समाजीकरण नहीं कहलाएगी, बल्कि जिस समाज का या बच्चा जिस समाज में रहता है, जिस समाज का सदस्य है, उस समाज के मानक मूल्य दंडों को जो मानदंड है उनको आत्मसात करने की प्रक्रिया समाजीकरण कहलाएगी। तो यहाँ पर विकल्प हो जाएगा सी यहाँ पर सही। प्रश्न है, वह प्रक्रिया निम्न के रूप में जानी जाती है जिसके द्वारा असहाय मानव शिशु को धीरे धीरे आत्मबोध होता है, उस संस्कृति का ज्ञान कौशल प्राप्त होता है जिसमें उसका जन्म हुआ हो। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाएगा? पुनः समाजीकरण, सामाजिक स्थिति, समाजीकरण, समझ का आदान प्रदान। वह प्रक्रिया निम्न के रूप में जानी जाती है जिसके द्वारा असहाय मानव शिशु को धीरे धीरे आत्मबोध होता है, उस संस्कृति का ज्ञान कौशल प्राप्त होता है जिसमें उसका जन्म हुआ हो। कौन सा विकल्प हो गया? उसे हम क्या कहेंगे? समाजीकरण कहेंगे, सोशलाइजेशन, सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए प्रश्न है, प्रत्याशित समाजीकरण का प्रत्यय विकसित किसने किया? R K Merton, Karl Marx, Sorokin, M Weber. प्रत्याशित समाजीकरण या पूर्वाभासी समाजीकरण जो कि भविष्य में निभाई जाने वाली भूमिकाओं की वर्तमान में की जाने वाली तैयारी है, ये अवधारणा किसके द्वारा दी गई है? रॉबर्ट किंग मर्टन के द्वारा दी गई है। विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए, आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आप में से जितने भी लोग बिहार पीजीटी, यूपी पीजीटी का एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए देखिए एक हज़ार से ज़्यादा Mcqs और साथ में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के नोट्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। ये सभी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएंगे। कितने रुपए में है? 199 है। ठीक है, इसके लिए कितने रुपए रखे गए हैं, फीस कितनी है? 199 रखे गए हैं। एक हज़ार से ज़्यादा Mcqs है और साथ में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के नोट्स हैं। अब टॉपिक्स कौन कौन से हैं उसे भी ध्यान से सुन लीजिए, जैसे कि समाजशास्त्र क्या है, उसकी परिभाषा, विषय क्षेत्र, समाज क्या है, समाज के जो प्रकार हैं जैसे कि कृषक समाज, ग्रामीण और नगरीय समाज, समुदाय, समिति, संस्था, परिवार, विवाह, नातेदारी, सामाजिक संरचना, संस्कृति, स्टेटस एंड रोल, परिस्थिति एवं भूमिका, समाजीकरण, सामाजिक नियंत्रण, अपराध, सामाजिक स्थिरीकरण यानी स्ट्रेटिफिकेशन जो है, विघटन क्या है, सामाजिक विघटन, ठीक है, क्राइम हो जाएगा, सोशल चेंज हो जाएगा, सोशल प्रोसेस, सामाजिक प्रक्रिया और जो समाजशास्त्र की महत्वपूर्ण पुस्तकें और अवधारणाएं हैं उन सभी को इन इन नोट्स में शामिल किया गया है और जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको इन इन नोट्स में शामिल किया गया है जो कि आपके समाजशास्त्र से संबंधित सभी एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप में से जितने भी लोग लेना चाहें वे सभी क्या है, यहाँ पर यूपीआई दी गई है, यूपीआई जो आईडी है वो दी गई है, इस पे पेमेंट करके उसका जो स्क्रीनशॉट है वो आपको इस व्हाट्सएप नंबर पर करना है। व्हाट्सएप नंबर क्या है, सात सौ नब्बे पाँच सौ पचपन अड़तीस इक्यावन, सात सौ नब्बे पाँच सौ पचपन अड़तीस इक्यावन ये व्हाट्सएप नंबर है। इस पर आपको स्क्रीनशॉट सेंड करना है और इसी नंबर से आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी। एंड आप में से जितने भी पीजीटी, यूपी पीजीटी का एग्जाम देने वाले हैं वो लोग वे सभी अच्छे से तैयारी करना शुरू कर दीजिए। संभावना है, सुनने में आया है कि दिसंबर में एग्जाम हो सकता है। चलिए आइए यहाँ पर देखते हैं। प्रश्न है, पूर्वाभासी समाजीकरण का अर्थ है अज्ञात भूमिकाओं के लिए समाजीकरण, भावी भूमिकाओं के लिए समाजीकरण, निश्चित भूमिकाओं के लिए समाजीकरण या फिर व्यावसायिक भूमिकाओं के लिए समाजीकरण। पूर्वाभासी समाजीकरण क्या है अभी आपको बताया गया। भावी भूमिकाओं के लिए समाजीकरण, भविष्य में निभाई जाने वाली भूमिकाओं की वर्तमान में की जाने वाली तैयारी ही पूर्वाभासी समाजीकरण या प्रत्याशित समाजीकरण कहलाता है और यह अवधारणा मर्टन द्वारा दी गई है। बी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, समाजीकरण को सामाजिक प्रगति के निर्धारण में आधारभूत प्रक्रिया किसने प्रदर्शित की? सिमेल, बर्जेस, रॉस, वॉनवीज यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। क्या होगा? समाजीकरण की सामाजिक प्रगति के निर्धारण में आधारभूत भूमिका है, ये बात इनमें से किसके द्वारा कही गई है? बर्गेस के द्वारा कही गई है, ठीक है, बर्गेस के द्वारा कही गई है। बी यहाँ पर सही होगा। निम्न में से किसके द्वारा समाजीकरण के तीन तत्व अंतःक्रिया, भावात्मक स्वीकृति एवं संचार या भाषा बताए गए हैं? Green, Newmeyer, Stewart and Glynn, Fichter. बताइए इनमें से किसके द्वारा समाजीकरण के ये जो तत्व हैं तीन, अंतःक्रिया, भावात्मक स्वीकृति एवं संचार या भाषा बताए गए हैं? Green, Newmeyer, Stewart and Glynn, Fichter यहाँ पर ऑप्शंस हैं।
यहाँ पर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का सही उत्तर? स्टीवर्ट एंड गिलिन हो जाएगा। सी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, किसने कहा है कि मानव हर स्तर में संकटों से गुजरता है और इन संकटों से जो निकलने का वह प्रयास करता है वह प्रयास ही समाजीकरण कहलाता है? ऑप्शंस में सिगमंड फ्रायड हैं, मीड हैं, कूले हैं, एरिक एरिक्सन है। Sigmund Freud, Mead, Cooley, Erik Erikson यहाँ पर ऑप्शंस हैं। मानव हर स्तर में संकटों से गुजरता है और इन संकटों से जो निकलने का वह प्रयास करता है उसे ही समाजीकरण इनमें से किसने कहा है? बताइए कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ पर सही? Right answer option D Erik Erikson हो जाएगा। डी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, यह तर्क किसका है कि स्वयं का विकास ही समाजीकरण है? स्वयं का विकास ही समाजीकरण है, ये बात किसके द्वारा कही गई है? George Herbert Mead, Margaret Mead, Erik Erikson, Vroom and Selznick. George Herbert Mead, M Mead यानी Margaret Mead, Erik Erikson, Vroom and Selznick options है। स्वयं का विकास ही समाजीकरण है। ऑप्शन ध्यान से देखकर बताइएगा किसका कहना है स्वयं का विकास ही समाजीकरण है। सही यहाँ पर जॉर्ज हर्बर्ट मीड होगा, ठीक है, जॉर्ज हर्बर्ट मीड होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा। प्राथमिक समाजीकरण शिशु अवस्था में स्थान लेता है आमतौर में। ऑप्शंस देखिए, खानदान में, बिरादरी में, नातेदारी में या फिर परिवार में। प्राथमिक समाजीकरण शिशु अवस्था में स्थान लेता है आमतौर पर, यहाँ पर क्या होगा? परिवार में होगा, ठीक है, परिवार में डी यहाँ पर सही होगा। जॉन पियाजे के अनुसार एक नवजात कितने स्तरों से होकर गुजरता है इसके पहले कि वह आश्वस्त हो जाए कि उसके अस्तित्व के साथ बाह्य वस्तुओं का भी अस्तित्व होता है। यहाँ पर छः, पाँच, चार, तीन अवस्थाएं दी गई हैं। कितनी अवस्थाओं की बात जॉन पियाजे ने बताई है समाजीकरण से संबंधित? बताइए। ऑप्शन ए छः बताई हैं, ठीक है, छः बताई हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। निम्न में से कौन सी समाजीकरण की एजेंसी नहीं है? समाजीकरण की एजेंसी नहीं है ये बताना है। परिवार, स्कूल, समसमूह, मीडिया यहाँ पर ऑप्शंस है। बताइए। समाजीकरण की एजेंसी नहीं है ये बताना है। तो यहाँ पर मीडिया, ठीक है, मीडिया होगा, डी यहाँ पर सही होगा। देखिए यूपी पीजीटी का जो एग्जाम हुआ था उसमें एक बार प्रश्न ये पूछा गया था, तो इसमें जो ऑप्शन डी है उसको राइट माना गया था। फिर एक बार फिर रिपीट हुआ था ये प्रश्न जिसमें इस क्वेश्चन को ही डिलीट कर दिया गया था, क्योंकि बहुत से समाजशास्त्री विद्वान हैं जिन्होंने मीडिया को समाजीकरण की एजेंसी माना है, ठीक है। तो ऑप्शन अगर ये प्रश्न आता है तो आपको मीडिया टिक करना होगा, ठीक है, फिर वो आयोग के ऊपर है, क्वेश्चन डिलीट करता है या मीडिया को राइट मानता है। चलिए आगे चलते हैं।
प्रश्न है, इनमें से किसने जनसंपर्क को समाजीकरण का एक मुख्य अभिकरण माना? जनसंपर्क को समाजीकरण का एक मुख्य अभिकरण किसने माना? Auguste Comte, Anthony Giddens, Parsons, Kimball Young यहाँ पर ऑप्शंस हैं। Auguste Comte, Giddens, Parsons, Kimball Young यहाँ पर ऑप्शंस है। जनसंपर्क को समाजीकरण का एक मुख्य अभिकरण इनमें से किसके द्वारा माना गया है? तो यहाँ पर क्या होगा? गिडेंस होगा। ठीक है, गिडेंस ने माना है, बी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, जॉर्ज हर्बर्ट मीड के अनुसार स्वयं का अंश जो सामाजिक मांगों के प्रति संवेदनशील होता है, इसका संबंध है अहंकार से, इदम से, परम अहम से या फिर अहम से। जॉर्ज हर्बर्ट मीड के अनुसार स्वयं का अंश जो सामाजिक मांगों के प्रति संवेदनशील होता है, इसका संबंध किससे है? क्या होगा यहाँ पर? अहम से होगा। ठीक है, अहम से होगा, डी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, सीखने की प्रक्रिया को मनोवैज्ञानिक आधार पर निम्न में से किसने प्रस्तुत किया? जॉन पियाजे, दुर्खीम, डेविस, पार्सन्स यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सीखने की प्रक्रिया को मनोवैज्ञानिक आधार पर निम्न में से किसने प्रस्तुत किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? जॉन पियाजे होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा।